हेलो एवरीवन, कैसे सब लोग? I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई को लेकर काफी चिंतित भी होंगे। आप लोग जहाँ पे हम आए हैं तो गिरीश सर के बारे में सभी लोग सुने होंगे, क्योंकि जीएस तो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर, इसमें कोई शक नहीं है। और सर से हमने रिक्वेस्ट किया कि सर अपने यहाँ एक दिन के लिए हमें बुला लीजिए। बड़े मुश्किल से बुलाए, बोले समय नहीं है, समय नहीं है, आज बुला ही लिया सर ने। तो सर से जो हमारी बात हुई है उसमें ये हुई है कि हम अक्सर यहाँ पर जब भी हमें समय मिलेगा तो एडवांस का पोर्शन, एसएससी एडवांस का पोर्शन, जैसे ज्योमेट्री हो गई, ट्रिग्नोमेट्री हो गई, अलजेब्रा हो गई, हाइट एंड डिस्टेंस हो गई, प्रिज्म, पिरामिड, फ्रस्टम और भी बहुत सारी चीजें जो कि हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बस ये है कि आपका साथ चाहिए। और हाँ, सर का एक शर्त और है कि चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर भी करते रहना आप लोग, तभी हमारी क्लास लगेगी, भी ध्यान रखना, ठीक है। चलते हैं और तैयारी आप लोगों की बढ़िया चल रही होगी ऐसा हम उम्मीद करते हैं। और जहां भी कोई दिक्कत आती है तो हम लोग साथ में हैं आपके। अच्छा, एक चीज और, ठंडी भी हो गई है, है ना, और अच्छी खासी ठंड पड़ रही है, लेकिन पढ़ाई नहीं छोड़ना है हम लोगों को, घर में रह के पढ़ाई कर सकते हैं अब हम लोग, ठीक है। चलो, तो वैकेंसीज आई हुई है, जैसे यूपी पुलिस की वैकेंसी आई हुई है और अपने यहाँ बैच भी आ चुके हैं, सबको पता भी होगा। और आने वाली वैकेंसीज हैं, अभी रेलवे में कुछ वैकेंसीज आने वाली हैं, एसएससी सीजीएल या एसएससी की और भी वैकेंसीज हैं, बैंकिंग एग्जाम्स की वैकेंसीज आ रही हैं। तो हमें पढ़ाई नहीं छोड़ना है, हार नहीं मानना है, कंटिन्यू रखना है। अब हम बात करेंगे अपने टॉपिक को लेकर के, ठीक है, और बढ़ा दिया जाए टॉपिक, ज़्यादा समय ना बर्बाद किया जाए आप लोगों का, है ना। चलिए, बातें तो हम लोग बीच बीच में भी करते रहेंगे। चलिए, तो गुड इवनिंग टू एवरीवन, एक बार फिर से आ जाते हैं और अपने टॉपिक पे बात करते हैं। आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो अलजेब्रा डिस्कस करने वाले हैं। क्या डिस्कस करेंगे आज हम आप लोगों से? अलजेब्रा। अलजेब्रा क्यों? देखो, अलजेब्रा हमारा एक लॉजिकल पार्ट भी होता है, जैसा हम लोग जानते हैं। थोड़ा सा भी लॉजिक अगर हमारे अंदर है और थोड़ा फार्मूला याद है तो हम अलजेब्रा आराम से कर ले जाते हैं। अलजेब्रा देख रहे हैं हम लोग, बहुत ही आसान सा टॉपिक भी होता है और एडवांस का हर एक टॉपिक आसान होता है अगर मुझे कॉन्सेप्ट तैयार है तो। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पे। तो जैसे हम देख पा रहे हैं, तो यहां पर हम बात करेंगे अपने टॉपिक पे अलजेब्रा के बारे में, तो जरा ध्यान देते हैं हम लोग। चलिए, आज का पहला क्वेश्चन, देखिए अलजेब्रा बहुत बड़ा पार्ट है, हमने कुछ क्वेश्चंस रखे हैं आपके लिए, वो क्वेश्चंस आपको फोकस करना है, ठीक है ना। अभी और भी क्लासेस हम लेंगे तो अलजेब्रा हम पूरा कंप्लीट कराएंगे आप लोगों का। और अलजेब्रा के बाद ट्रिग्नोमेट्री हो गया, नंबर सिस्टम हो गया, ज्योमेट्री हो गया, मेंसुरेशन हो गया, सारी चीजें कंप्लीट होंगी आपकी, ठीक है। बस समय हमें निकालना है और अपने गुरुजी से कहिएगा वो समय हमें बताते रहे, देते रहे, ठीक है। चलिए आते हैं पहला क्वेश्चन। अच्छा, पहला क्वेश्चन जो हम देख रहे हैं ये है कब का? ये क्वेश्चन है आपका सेवनटीन फेब, सेवनटीन फरवरी दो हजार, सॉरी बच्चों, अब देखिए ये क्वेश्चन है हमारा 17 फरवरी 2018 का क्वेश्चन है, मेंस का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या था मेंस का कि यदि x one into x two into x three बराबर फोर, ब्रैकेट में four plus x one plus x two plus x three. अब क्वेश्चन ये कह रहा था कि then find the value of one by two plus x one plus one by two plus x two, one by two plus x three. ये क्वेश्चन है हमारे पास। बच्चों की बड़ी प्रॉब्लम होती है यहाँ पर कि सर कैसे करें, कुछ नहीं करना है, अब इसमें कोई फार्मूला नहीं लगाना है आपको, कोई भी फार्मूला नहीं लगाना है, थोड़ा सा बस दिमाग लगाना है हम लोगों को। क्या यहाँ पर देखो क्या लिखा है, अगर देखा जाए तो एक स्टेप में फोर लिख दिया है ना, एक स्टेप में कितना लिख दिया है फोर, मतलब आपको हर एक स्टेप में फोर रख देना है बस। अलजेब्रा की यही अच्छी बात है, ठीक है, कि हमें क्वेश्चन खुद बताता है कि आपको करना क्या है। देखिए कैसे, अगर हमने फोर रख के देखा, अब वन रख के मत देख लेना क्योंकि यहाँ पर वन का कहीं नामोनिशान नहीं है बेटे, किसका नाम है, दोनों जगह चार चार का नाम है, तो हम फोर ही रखेंगे, ठीक है ना। तो कितना भाई, अगर चेक किया जाए तो four into four into four कितना होता है, सिक्सटी फोर। यहाँ पर जरा रख के देखिएगा, फोर ब्रैकेट में four plus four plus four plus four, अगर आप देखेंगे तो सिक्सटीन फोर जा कितना होता है, sixty four. I hope condition समझ गए होंगे। अब जो पूछा जा रहा है वो ये पूछा जा रहा है क्या, one by two plus four, one by two plus four. देखिएगा मेंस का क्वेश्चन है, लेकिन अगर थोड़ा सा भी हमारी प्रैक्टिस है, थोड़ा सा भी हम तैयार है डेटा, तो हम आसानी से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। कितना हो जाएगा, one by six, one by six, one by six. अगर आप देखेंगे तो सिक्स कितनी बार है बताइए जरा, यहां पर तीन बार है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा बिकॉज यहां पर ये अपॉन में सिक्स आया, ऊपर क्या है भाई सेम डेटा तो थ्री कट जाएगा, तो आंसर कितना आएगा वन बाई टू। कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है, सेकंड ऑप्शन सही हो रहा है, ठीक है। चलिए तो ये वाला क्वेश्चन शायद सबको समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, हमें क्या करना है यहाँ पर four into four into four अगर करते हैं हम लोग तो कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर। क्या हम फोर रख के देखेंगे यहाँ पर, क्या ये सिक्सटी फोर हो रहा है? हाँ हो रहा है, बस हमें यहीं पर इस वैल्यू को सेटिस्फाई कराना है। कब क्वेश्चन पूछा गया था मेंस में। चलिए और आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन को देखिए जरा। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है हमारा, क्वेश्चन ये कह रहा है, अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, देखो क्या बढ़िया क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन सीजीएल मेंस 2017 का, सारे क्वेश्चन हमने लगभग मेंस के उठाए हैं, ठीक है, सारे क्वेश्चन हमने कब उठाए हैं, मेंस के उठाए हुए हैं, ठीक है। अब यहां पर मेंस 2017 का क्वेश्चन है, 12 जनवरी का पेपर है ये। यहां पर क्वेश्चन कैसे करोगे आप लोग, हम लोग जनरली क्या देखते हैं कि अगर बाय द वे हम यहां पर क्वेश्चन देखते हैं अपना, x की वैल्यू कितनी दी गई है 11, हम क्या करेंगे 11 रख देंगे। कहां पर रखेंगे, यहां पर सारी वैल्यू 11 रख देंगे। बेटे क्वेश्चन बहुत लेंदी हो जाएगा, इससे बहुत ज्यादा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। क्या करेंगे फिर आप लोग, इसका आंसर क्या होगा बताएंगे आप लोग। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो काफी टाइम लग जाएगा, हम इसको एक लाइन में या बहुत ज्यादा दो लाइन में बताएंगे इसका आंसर, ठीक है। चलो आइए कोशिश करते हैं।
क्वेश्चन है x की वैल्यू 11, अगर हम यहाँ पर 11 रखेंगे, यहाँ पर 11 रखते हैं, यहाँ पर 11 रखते हैं, तो बेटा कम से कम पांच मिनट क्वेश्चन ले जाएगा, कम से कम पांच मिनट। इतना समय नहीं देना हमें एग्जाम में, बस थोड़ा दिमाग लगाओ। यहां पर क्या लिखा है बस देख के बताओ एक बार, कितना लिखा है 11, लेकिन यहां पर क्या लिखा है 12 12 12 12, ये लिखा हुआ है। क्या हम 11 को 12 लिख सकते हैं? क्या 11 को 12 लिख सकते हैं? तो आप लोग कह दोगे हाँ लिख सकते हैं। कैसे? एक ऐड करके। अगर इसमें एक ऐड किए हो तो इसमें भी एक ऐड कर दो, बोलो कर सकते हैं। अगर यहां पर एक ऐड किए हैं तो यहां पर भी तो एक ऐड कर सकते हो। तो जहां पर 12 है क्या वहां पर हम x प्लस वन रख सकते हैं? बस इतना दिमाग लगा दो। जहां पर 12 है क्या वहां पर हम x प्लस वन रख सकते हैं? हाँ रख सकते हैं, बस रख दो। देखो क्वेश्चन कितनी जल्दी होगा। X the power five minus x plus one x की power four plus x plus one x की power three minus x plus one x square plus x plus one और x माइनस वन, ये लिखा हुआ हमारे पास। अच्छा एक बात बताओ, क्या यहां पर हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं? देखना माइनस माइनस, अब यहां से अगर हम बात करेंगे माइनस कितना हो जाएगा, ये कलर का थोड़ा इशू था है ना, तो कलर मैंने व्हाइट कर लिया यहां पर, x पावर फाइव। इसको मैं एक बार काम करता हूं, इसको मैं रफ कर देता हूं, नहीं इसको रिपीट कर देता हूं एक बार। चलिए, तो यहां पर व्हाइट कलर ही सबसे बेस्ट होगा आपके लिए। चलिए मैं रिपीट कर दे रहा हूं। यहां पर x की वैल्यू क्या दी गई थी? 12 दी गई थी। X की वैल्यू 12 दी गई है, सॉरी 11 दी गई है। क्या इसको हम 12 लिख सकते हैं? क्यों 12 लिख सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर 12 दिया गया है। देखो तो अलजेब्रा में आपको हिंट्स देता है, मैंने पहले क्वेश्चन बताया, अब हम दूसरे क्वेश्चन में भी आपको ये बात बता रहे हैं, यहां पर आपको हिंट्स मिलेगा, ठीक है। तो ये 12 हो गया। अगर हम 11 को 12 बनाएंगे तो x क्या हो जाएगा? प्लस वन। क्यों? क्योंकि भैया जब यहां पर वन ऐड करोगे तो यहां पर भी वन ऐड करना पड़ेगा। तो जहां पर 12 है क्या वहां पर हम 11 रख सकते हैं? वही बात फिर से, हाँ रख सकते हैं। तो चलो भाई जल्दी से रख देते हैं। यहां पर कितना है हमारे पास question, x the power five minus बारह की जगह पर क्या हो जाएगा? X plus one, x plus one रख दिया, x की पावर फोर है, प्लस फिर से वही चीज, कितना x प्लस वन, कितना x cube minus x plus one, कितना x square plus x plus one x minus one. एक अच्छा सा क्वेश्चन है। यहां से अगर हम देखेंगे तो x power five minus multiply में पावर क्या होंगे, ऐड हो जाएंगे, x की पावर फाइव माइनस x की power four x cube plus sorry x की पावर फोर और इसके साथ होगा मल्टीप्लाई तो x cube minus x cube minus x square plus x square plus x minus one. ठीक है, अगर हम देखेंगे इसको कट कर देते हैं। एक बात बताइए, क्या ये सारे कट हो जा रहे हैं? है? इतना आसान काम तो आप भी कर सकते हो। बोलो हाँ कर सकते हैं। तो हमारा जो आंसर आया वो कितना आया, कितना आ गया भाई, माइनस का वन। कोई ऑप्शन है यहाँ पर? कोई ऑप्शन नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कुछ गड़बड़ तो नहीं किया आप लोगों ने? पहले ये चेक कर लेते हैं एक बार। हाँ, सारा चीज तो हम लोगों ने सही किया है, ठीक है। माइनस का एक्स स्क्वायर, ठीक है, और प्लस का एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमारा ऑप्शन यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, तो इसका सही आंसर कितना आ गया बच्चों, माइनस का वन आएगा। एक्चुअली ऑप्शन यहाँ पर गलत है, तो इसको कर लेते हैं माइनस वन। कितना आएगा आंसर हमारा, माइनस वन आ जाएगा। चलिए ठीक है, तो सही आंसर कितना हो जाएगा भाई, माइनस का वन। चलिए और आगे बढ़ते हैं हम लोग, अपना अगला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन ये भी देखो सीजीएल मेंस 12 जनवरी का पेपर है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि ए बराबर, क्या कह रहा है क्वेश्चन देखो, यदि ए बराबर, <clears throat> यदि a equal one by A minus five, जहां पर ए क्या है, लेस ग्रेटर देन जीरो है, ए का मान जीरो से बड़ा है। पूछा जा रहा है a plus one by A की वैल्यू बताओ। कुछ नहीं करना है आपको, थोड़ा बस दिमाग लगाओ, अलजेब्रा बस है, आपको दिमाग लगाना है। इक्वल कितना, ए माइनस फाइव, ये है। थोड़ा दिमाग लगा के बताओ क्या कर सकते हैं आप। यहां से अगर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे, कोई है आइडिया? चलिए मैं हेल्प करता हूं वैसे आपकी। ये यहां से अगर उठा के इसको इधर ऐसे ला दिया जाए तो कोई दिक्कत? क्यों? क्योंकि मुझे जो चाहिए वो चाहिए a plus one by A की वैल्यू, ठीक है। चलो देखते हैं तो क्या बन जाएगा, a, a minus five equal one हो जाएगा। एक इतना समझ में आ गया। A माइनस फाइव की वैल्यू वन बाई ए होती है, ये भी सही है। अच्छा एक बात और बताओ, क्या हम इसको इधर ला करके और इसको उधर ले जा सकते हैं? बोलो हाँ ले जा सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं। तो कितना, a minus one by A की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव हो जाएगी। A minus a minus one by A की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव हो जाएगी। लेकिन हमें क्या चाहिए, a plus one by A का मान चाहिए। कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा दिमाग लगा दूं। अगर a minus one by A का मान p है, पता होगा आप लोगों को, तो a plus one by A का मान क्या होगा, under root p square plus four होता है। Under root p square plus four होता है। देखो जरा, अब हम इसे डायरेक्ट कर दे रहे हैं, a plus one by A की value under root p square मतलब फाइव का स्क्वायर मतलब कितना, ट्वेंटी फाइव प्लस का फोर तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन। कोई ऑप्शन है? बिल्कुल सही है, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन पहला ऑप्शन हो जाएगा। प्लस का ट्वेंटी नाइन हो रहा है, माइनस का नहीं, ये माइनस का, इसको मतलब टिक कर देना। तो हमारा सही आंसर हो गया ट्वेंटी नाइन। आई होप ये कहानी हमारी क्लियर हो गई होगी। चलो और आगे बढ़ाते हैं अपने टॉपिक को, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर देना, ठीक है ना, ताकि हम डेली आ सके।
और मैसेज भी करते रहिएगा और बताते रहिएगा, कमेंट भी करते रहिए आप लोग। अगर कोई और टॉपिक पढ़ना होगा तो बता देना। हालांकि हम तो यही करेंगे कि पहले इसी को खत्म करें पूरा और इसके बाद फिर जो है एक नया सेशन उठाएंगे, एक नया टॉपिक उठाएंगे, ठीक है ना। और भी कोई चीज़ों बताते रहिए जी, ठीक है। तो समझ में आ रहा है सबको। चलो अब अगला क्वेश्चन देखो जरा, ये वाला क्वेश्चन हो गया हम लोगों का। अब इसका अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन ये कब का है भाई, ये सीजल प्री का क्वेश्चन है। देखो ये क्वेश्चन कब का है, सीजल प्री, लेकिन एक अच्छा क्वेश्चन था ये, ठीक है। तो भाई सब लोगों को फिर से एक बार गुड इवनिंग, ठीक है, और अच्छे से तैयारी करते रहो आप लोग। बाकी हम कमेंट वगैरह सब देखेंगे आपके, ठीक है। हाँ चलो, तो अब बात आती है, अब बात आती है क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि यदि x बराबर three plus two root two है, वैल्यू किसकी लानी है, x cube plus one by x cube की। क्या बेहतरीन क्वेश्चन था ये। ये क्वेश्चन तो मतलब अगर मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन को अगर रेटिंग दी जाए तो हम फाइव स्टार रेटिंग देते हैं इस क्वेश्चन को। ये समझ लो मेंस का क्वेश्चन था, इसको प्री में पता नहीं क्यों दिया था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था उस समय पर। ये क्या बनेगा इसका बताओ भाई, क्या बनेगा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। चलो और देखो, अगर x का मान three plus two root two है, ये हम सब जानते हैं, हमें क्या चाहिए, x cube plus one by x cube चाहिए, हमें तो x cube plus one by x cube चाहिए। X का मान three plus two root two दिया है। एक कहानी हम लोगों ने पढ़ा है नाइन्थ और टेंथ में, उसका यूज कर लेते हैं। वन बाई एक्स क्या हो जाएगा, जो साइन यहां पर उसका ठीक उल्टा साइन हो जाता है, जिसे हम लोग कहते हैं परिमेयकरण, रैशनलाइजेशन कहते हैं इसको हम लोग, ठीक है। इसको हमने एक स्टेप थोड़ा जल्दी कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए फिलहाल। ये प्लस और ये माइनस कट जाएगा। X plus one by x की वैल्यू कितनी हो रही बोलो भाई, सिक्स हो जाएगी। अब x plus one by x की वैल्यू सिक्स हो गई। अब यहां से अगर आप देखेंगे अपने क्वेश्चन को तो हमें लाना किसको है, x cube plus one by x cube. और आसान हो गया अब तो। क्या है, अगर x plus one by x की वैल्यू p दी गई तो x cube plus one by x cube कितना होगा बोलो भाई, p cube minus three p. ये भी नोट कर सकते हैं आप लोग जल्दी से, ठीक है। तो हमें लाना क्या है, x cube plus one by x cube, हो गया आसानी से question. X cube plus one by x cube का मान कितना हो जाएगा, p cube minus three p, मतलब दो सौ सोलह माइनस अट्ठारह बराबर कितना हो जाएगा, वन नाइनटी एट। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, पहला ऑप्शन, ठीक है। तो एक अच्छा सा क्वेश्चन था ये हमारा, इसको नोट कर लीजिए आप लोग, देख लीजिए और आगे बढ़ाते हैं फिर अगला क्वेश्चन देख लो भाई। समझ में सबको आ रहा है, हम देख पा रहे हैं आप लोगों को, ठीक है। तो अगर कोई डाउट है तो डिस्कस भी करिएगा आप लोग, ठीक है।
ये वाला क्वेश्चन हो गया हम लोगों का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। हाँ, ये क्वेश्चन तो वाकई में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये सीजीएल मेंस 2019 का क्वेश्चन है, सीजीएल मेंस 2019 का क्वेश्चन है ये हमारा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था ये, नो डाउट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था ये भी। लगभग इस तरह के क्वेश्चन अब अक्सर आते हैं आपके एग्जाम में, तो बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो मैंने वही उठाया जो कभी आए एग्जाम में, लेकिन उससे रिलेटेड क्वेश्चन अब बन रहा है एग्जाम में आपके, तो वही क्वेश्चन हमने उठाए आपके साथ, ठीक है। चलिए भाई, अच्छा एक बात बताओ, अब यहां से हमें उठाना क्या है, A square plus B square minus C square की वैल्यू लाना। क्या दिया है, two root two x cube minus three root three y cube बराबर root two x minus root three y, a x square plus b y square plus का सी एक्स वाई, ये है, ठीक है। क्या करेंगे हम लोग, अच्छा एक चीज और, पहले मैं एक फार्मूला लिख देता हूं। फार्मूला क्या है, क्या पता है सबको? अगर पूछा जाए a cube minus b cube, पूछा जाए a cube minus b cube, कितने लोगों को पता है a cube minus b cube? बताओ भाई जरा, एक बार हैंड रेस करो सभी लोग कमेंट पे, कितने लोगों को पता है, जरा एक बार हैंड रेस करो भाई, जल्दी बताओ भाई। A cube minus b cube का कितने लोगों को फार्मूला पता है? गुड गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश, गुड। चलो देखो, a cube minus b cube का जो फार्मूला होता है वो मैं लिख दे रहा हूं, ए माइनस बी दूसरे ब्रैकेट में a square plus b square plus का ए बी। अभी बताओ, यहां तक हम लोग लिख लिए, यही फार्मूला हमें यहां पर इस्तेमाल करना है। कैसे करना है आइए देखिए, क्या लिखा है, ये टू रूट टू लिखा है ना, तो हमने भी लिख दिया two root two x cube. अगर थोड़ा सा दिमाग लगाया जाए तो हम इसको क्या ऐसे लिख सकते हैं, ये रूट टू का क्यूब हो जाएगा, ये एक्स क्यूब है, ये रूट टू यहाँ पर क्या हो जाएगा, रूट टू का क्यूब है और ये एक्स क्यूब हो जाएगा, ये रूट थ्री का क्यूब बन जाएगा और ये वाई क्यूब है। क्या लिख सकते हैं भाई, रूट टू एक्स का whole cube minus root three y का होल क्यूब बन जाएगा। अगर हम इसको कंपैरिजन करने के पर्पस पे लिखें तो इस फार्मूले का इस्तेमाल कर दें, इस फार्मूले का इस्तेमाल कर दें तो क्या फार्मूला था हम लोगों का, एक ब्रैकेट में, ब्रैकेट में a minus b, a minus b और दूसरे ब्रैकेट में a square plus b square ये था और प्लस का ए बी, तो ए स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर कितना होगा two x square plus b square, इसका स्क्वायर कितना होगा थ्री वाई स्क्वायर और प्लस का ए बी, ए बी कितना हो जाएगा रूट सिक्स एक्स वाई। तुलना करते हैं हम लोग यहां से, कंपैरिजन करेंगे तो यहां से ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, तो इसका मतलब ये भी इसके इक्वल होगा। तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी बोलो भाई, टू हो जाएगी। फिर बारी आती बी, बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी तो पता चला तीन हो जाएगी, बी की वैल्यू थ्री हो जाएगी और सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सी की वैल्यू हो जाएगी रूट में सिक्स हो जाएगी, ठीक है, रूट में सिक्स हो गई। अब आगे बताओ, क्वेश्चन कह रहा है A square plus B square minus C square. तो अब एक बात बताओ, A square plus B square minus C square, A की वैल्यू कितनी है? टू, टू का स्क्वायर फोर, बी की वैल्यू थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, सी की वैल्यू कितनी? रूट सिक्स, रूट सिक्स का स्क्वायर कितना भाई? सिक्स हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा? थर्टीन, और थर्टीन में से सिक्स को माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? सेवन। कौन सा ऑप्शन सही होगा? पहला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा, एक अच्छा क्वेश्चन था, और इस तरह के क्वेश्चन को आप इंपॉर्टेंट डाल दीजिएगा भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। इसके पहले वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था, नो डाउट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था वो भी, ठीक है। तो चीजें समझ में आ रही होंगी आप लोगों को, ठीक है। आगे बढ़ाया जाए भाई, अगला देखो, अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन। हम्म, ये तो वही क्वेश्चन हो गया हम लोगों का, रिपीट हो गया, चलिए कोई नहीं, आगे देखते हैं भाई क्या है। हाँ, अब कुछ आपको यहाँ पर एच डब्ल्यू टाइप का दिया गया है, ठीक है, कुछ होमवर्क जैसा दिया गया है, कुछ क्वेश्चन रिपीट भी कर दिया मैंने, कुछ क्वेश्चन अलग से रखे गए, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, इन क्वेश्चंस को एक बार प्रैक्टिस करना है आप लोगों को। क्या करना है भाई, प्रैक्टिस करना है। ये एच डब्ल्यू में है। सेशन कैसा लगा जरूर बताइएगा, और हाँ आप लोग पढ़ाई करते रहिए, बाकी चीजें अब गिरीश सर पर डिपेंड करता है, है ना, वो कब हमें बुलाते हैं और कब हम पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं यहाँ पर आप लोगों को, और कब आप फिर हमें सामने से देख पा रहे होंगे। Okay, thank you everyone, thank you class. और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा ताकि ये हमें जल्दी मौका दें सर, ठीक है। Thank you, all the best.